नोज़कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे बर्तमार्ग बर्तमार्ग क्या होते हैं, किस प्रकार के होते हैं और उनके क्या इलाज होते हैं लेकि बर्तमार्ग मेंली दो तरह के होते हैं निवस यानि की तिल टाइब का जो की काले कलर का होता है और दूसरा होता है वास्कुलर तो पहले हम बात करेंगे नीवस नीवस जो होते हैं वो नॉर्मली बर्थ के टाइम पर प्रेजेंट होते हैं धीरे धीरे वो डार्क होना चालू हो जाते हैं और वो अधिकतर काले रंके होते हैं पर बर्थमार्क में भी हम दो चीज कह सकते हैं, तिल कह सकते हैं, तिल या मस्य, जो की बड़ी आसानी से एक सिटिंग में लेजर द्वारा हटाये जा सकते हैं, तिल इनीशली भी हो सकते हैं, बाद में भी डवलप हो सकते हैं, कई बार बड़ा तिल या उसको मस्य कहते हैं, से लीजन होती है जिसे लसन भी बोलते हैं लसन में यह हो सकता है कि वो फ्लेट हो या उसमें बहुत सारे बाल उगरे हो और वो एज के साथ आपकी ग्रोथ के साथ वो बढ़ता जाता है तो उसके लिए तो नॉर्मली सरजरी की ही जरत पड़ती है सरजरी अगर बहुत बड़ा है तो सरजरी अपने को करनी पड़ सकती है उसको निकाल की या तो फ्олैप लगाना पड़े गा या उस पे स्किन लगानी पड़े गी ॐ अगर छोटे हैं तो उनको हटा के और छ्लैप को मोबिलाइज करके बड़े आराम से बंद किया जा सकता है लेजर भी कई बार अराउंट 30-40% में Q-switch लेजर से उसको कर सकते हैं अगर बड़ा बर्थमार्ख है तो उसमें स्किन लगाने की जरूरत पड़ सकती है अब आईए तीसरे तरह का बर्थमार्ख जिसे वास्कुलर बर्थमार्ख कहते हैं वो हो सकता है हिमेंजोमा हो वो हो सकता है की पोर्ट वाइन स्टेन या लोग लोग वास्कुलर मालफ़रमेशन लोग लोग वास्कुलर मालफ़रमेशन शुरू में बहुत हलका सा दिखता है और उसे जैसे जैसे एज बढ़ती है उसकी डाकनेस बढ़ती जाती है और वो साथ में सकिन भी मोटी होती जाती है कई बार आपका उस हिसे का जहां पर वो लोग लो वास्पलर मालफरमेशन या ओर्ट वाइन स्टेंज जिसे कहते हैं वो इतना ज़्यादा हो जाता है कि वहां के मास्पेश यहां वहां के हड़ी भी बढ़ने लग जाती है नॉर्मली ये फेस पे होते हैं पर दूसरी जगे पे भी हो सकते है हिमेंजुमा भी बाईबर्थ होता है पर जैसे बच्चे का जनम होता है तो उस टाइम पे कुछ नहीं दिख रहा होता है पास साथ दिन बाद आपको लगता है कि यहां पे कोई मच्छर काटा है लाल सा हो गया और वो पिर टेजी से बढ़ना चलू हो जाता है तीन चार मैने पे वो काफी नोटिसिंग हो जाता है और वो एक से दो साल तक बढ़ता है दो साल के बाद दो साल तक या तो वो कम होना चलू हो जाता है या खतम हो जाता है अगर नहीं होता है तो उसके लिए सर्जरी करनी पड़ती है जो port wine stain की मैं बात कर रहा था या low flow vascular malformation की बात कर रहा था उसका ilaj most of the time अगर वो आप time से आ गए है ज्यादा skin मोटी नहीं हुई है चमरी मोटी नहीं हुई है तो एक laser होती है pulse dye laser pulse dye laser जो होती है वो खाली blood को target करती है उससे वो धीरे धीरे कम होने लग जाता है pulse dye laser बहुत महेंगी आती है और उसका maintenance भी बहुत महेंगा होता है तो ये थोड़ा सा खर्चीला procedure होता है इसमें कम से कम 15 से beach sitting लगती है अगर आपको लग रहा है कि आपके कोई लाल या brown color का बर्तमार्क है तो definitely vascular होगा आपको जल्दी से जल्दी contact करना चाहिए बाकी जो है वो आपको अपने at ease आप कर सकते हैं पर बर्तमार्क जो है उनको हटा देना ही ठीक रहता है अब एक बर्तमार्क के बारे में मैं especially बोलना चाहूंगा जिसे giant hairy mole कहते हैं बड़ा सा बर्तमार्क डार्क ब्लेक कलर का और उसमें होग सारे बाल होते हैं उसे giant hairy mole कहते हैं उसे as soon as possible surgery करा लेनी चाहिए क्योंकि कुछ percentage चाहिए वो 2 से 5% में cancer में change हो सकता है जिसे malignant melanoma कहते हैं जिसका treatment बहुत मुश्किल होता है तो यदि आपको इस तरह की कोई भी problem है या आपके जानने वाले को देख के आपको लगता है कि इसके बर्तमार के तो क्रपया करके मैं को मिला है एक निवेदन मैं करना चाहूँगा कि यदि आपको मेरा channel पसंद आ रहा है मैं आपकी language में बिल्पुल नॉन टेक्निकल बताना चाहता हूँ तो प्रपया करके मुझे सबस्क्राइब करें शेयर करें ताकि आगे आने वाले वीडियो आपको देख सकें और अपने दोस्तों को आप शेयर कर सकते हैं नश्कार